Hello, Asalaamu Alaikum Friends My Name is Asana & Welcome to my Channel अभी तक जो हमने पीछे अपने कोर्स में पड़ चुके हैं वो सिफ स्लेक्ट कर रहे थे हम अपने डैटा को उसमें डिफरेंट उपरेशन्स यूज़ कर रहे थे अभी तक हमने यह नहीं किया कि हम अपने data को कोई limit लगाते हैं कोई condition लगाते हैं अभी तक हमने ऐसी कोई चीज नहीं की हम कोई भी चीज स्लेक्ट करते थे वो सारी चीज सारा record आता था मैं अगर मैं अब हमने जो आज पढ़ना है वो है कि हम लिमिट करेंगे कि मैं कहता हूं कि रिकार्ड तो मुझे सारा ही चाहिए लेकि मुझे उन लोगों का सारा record चाहिए जिन्हों की डिपार्मेंट आइटी नाइटी है तो उस चीज के लिए हम क्या चीज यूज करेंगे आज हम वह ची क्या चीज करने हैं हम क्या चीज बेसिकले करें हम क्या चीज लिमिल लगारें रोज के ओपर कमुझे सारा रोज नहीं चाहिए मुझे कुछ मकसूस्य चाहिएं अब हो कौन सी है तो जो जूज सी भी हम उसके साथ मेरा हमारा तीसरा जो keyword जो मैने में में बताया ता स्लेक्ट फ्रॉम के बाद वह यूज होने शुरू होने लगा है वेर कीवर्ड ठीक है अब वेर कीवर्ड क्या करता है कंडिशन लगाता है मैं मुझे उपड़ी एक सारी चीजों का सिंटेक्स है मतलब बताया हुआ है स्टैरिक भी हो सकता था इस तरह किसी खास कॉलम भी यूज कर सकते थे फिर कोई ऐलियस यूज कि इसी तरह जो भी हमने चीजे उपड यूज किया है उसने उपड उसका सिंटेक्स सबनाय हुआ हूआ है पर कहां से टेबल से वेर अब हमारा जो कहां में आब आगया अगय है कॉल में उसको कंड guardians दे दी उसने उस पर काम करना है ठीक है अब वेर क्लास फोलोड़ फॉर्म क्लास कैते है वहर क्लास जो है फुरम क्लास के बाद आता है ठीक है मैंने जैसा के मैंने आपको का के मुझे डेपार्ट मुझे एंप्लोविय आइडी चाहिए ठीक है last name चाहिए job ID चाहिए department ID जोन जोन से column भी मुझे चाहिए वो वले column चाहिए कहां से employee के table से ठीक है किन के चाहिए उन बंदों के चाहिए जिनों की department ID है वो 90 है मुझे उनों का चाहिए ठीक है तो अब देखे मुझे सारा रिकार्ड नी आया है वो वले column पहली बात तो जोन-जोन से मैंने उनको कहा था ठीक है और फिर सिफ वो वले रिकार्ड आया है जिनों की department ID 90 है उसके लावा तो कोई रिकार्ड नी आया है यह क्या हमने इसको क्या कोई limit करती है वेर क्लास यूजर वेर क्लास में कोई किसी भी किसम की condition दे सकते हैं अभी हम simple कर रहे हैं तो हम simply condition दे रहे हैं अब मैं कहता हूं कि अब यह तो था मैंने आपको बताया था ना कि जब हम देते हैं क्रेक्टर यह special क्रेक्टर यह date हम string में लाते हैं जब number देते हैं तब नहीं हम करते हैं तो देखें यह 90 मैंने अपनी मज़े से देना 90 नमर मुझे चाहिए तो मैंने 90 के साथ string में लिया अगर कुछ ऐसा record चाहिए जो के हमारे पास string के अंदर है character string यह date के अंदर उसके साथ आपको पताय लगाना पड़ता है अब यह क्या है कि character string and date values are enclosed in single quotation marks मैंने आपको बार बार वो एक ही चीज को repeat कर रहा है वो यह चीज बहुत important भी है कि जो character string है यह date है उसको आपने से single code के अंदर ही लालना है ठीक है फिर character values are gain sensitive and date values are format sensitive वो बता रहा है कि वैसे तो आपकी queries है वो gain sensitive नही है case sensitive नहीं है लेकिन जो character values है जो यह values है जो condition आपने where में देनी है character खुद देने है वो case sensitive है अब अगर देखें इसका आपको जब practical करेंगे अभी आप सारा सही तरह पता भी चले जाएगा मैं आपको यहाँ भी बताता हूँ मैंने का select last name job id और department id करे कहां से employee के table से मैंने का जिसका last name हो वैलन वो select करें अगर तो वैलन के spelling वैलन के spelling और उसका अगर वहाँ पर बढ़ा है database के अंदर इधर भी पर डबली हो है बाकी अगर बिलकुल same exact match करते हैं तब वैलन का record आपके सामने show होगा otherwise नहीं होगा यह के अंसेंस्टिव इसका यह की चीज के अंसेंस्टिव है उसके लिए बढ़े सार अपर केस और लोर केस लहदा लहदा लफज है ठीक है format sensitive यह है के जो date है वह format sensitive है जब आपने date की बार में कुप condition देनी है तो वह format sensitive है पहले आने आपके days, days पहले आने, दूसर नमबर पह आने आपके months, तीसर नमबर में आने आपके years यह आपके date का format होना चाहिए जब आप अगर date की कोई condition दे रहे है इस चीज को हम practically कर लते हैं सबसे पहले practically हम करते हैं number वाले को अब मैं condition दे देता हूँ कि मुझे सारा record चाहिए अब सारा record चाहिए तो आपको पता है सारे के लिए हम static का keyword यूज करते हैं मुझे सारा record चाहिए कहां से, amp के table से ठीक है, ठीक है अब मैं सारा condition दे रहा हूँ amp के table से तो चाहिए लेकिन जो उसका होनी चाहिए न क्या ना क्या नाम है उसका debt number उसका debt number वो होना चाहिए 30 ठीक है अब जो record है मेरे पास सिफ यह उन employees का है जिनों का debt number है वो 30 है इसके लावा तो नहीं है आपके सामनी है मैं को specific column भी ले सकता था कि मुझे e-name job चाहिए जिनों को debt number 30 है अब मैं एक और अब दूसरी जो string वाली example है वो भी लेकर आपको दखा देता हूँ मैं कहता हूँ के मुझे चाहिए select e-name चाहिए job चाहिए बहुत है इतना ही ठीक है job चाहिए किन की from पहले बाद कहां से चाहिए अब किन की चाहिए मैं कहता हूँ जिनों के e-name जिसका e-name जिसका e-name a-l-e-n ठीक है न अगर मैं a-l-n ऐसे लिख देता हूँ a-l-e-n वो कहेगा no row selected देखें वो कह रहा है no row selected वो क्यों कह रहा है यह मेरे a-l-n के spelling देखें और यहां पे a-l-n के spelling देखें यह a-l-n साड़ा capital के अंदर मैंने साड़ा small के अंदर लिख दिया उसके लिए यह एक अलादा word है यह एक अलादा word है इसलिए कहते हैं कि जो आपकी character string हम यहां खुद से देते हैं वो के sensitive होती है अगर मैं a-l-n को बरे के अंदर ही लिख देता हूँ जैसे उपर database के अंदर पहले से मजूद है तो वो उसका record आपके सामने ले के आ जाएगा ठेक है spelling भी सही होने चाहिए यह शर्ती है देखें आप a-l-n और उसकी job के है salesman है यह देखें a-l-n और उसकी job के है salesman है ठेक है यह आपके सामने show cash card इसी तरह आपने कोई चीज देखनी है बलके date wise भी मैं आपको search अगरा करने select मुझे चाहिए क्या e-name e-name चाहिए और के चाहिए उसकी job चाहिए उसके बाद उसकी salary चाहिए कहां से चाहिए employee के table से चाहिए ठेक है जिसकी hire date है वह hire हुआ हो कब hire हुआ हो 20 February 81 20 20 February 81 ठेक है यह देखें यह ln हुआ था 25 February 21 तो उसने allen का record दे दिया ठीक है यह भी आपके पाद यह चीज देखने यह date format इस तरह आपका होना चाहिए यह भी date sensitive date format sensitive पहले दिन आने चाहिए बाद में उसका महिने का नाम है पहले तीन word आने चाहिए उसके और उसके बाद उसका साल का ठीक है यह क्या था आपका where keyword इसके में मैंने आपको बताया के यह क्या होता है यह किस तरह यूज करते हैं अब हम where के आगे condition किस किस तरह की क्या क्या condition के कौन से operator यूज कर सकते हैं वह हम आगे की वीडियो में देखेंगे तो आज के लिए प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए कमेंट में कोई भी चीज आपने पूशने तो पूश सकते हैं शेयर कीजिए और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए